हुआ हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक टो आज चैनल दोस्तों को एमम में प्रॉब्लम ये है गारी चल के आया और बंद होगी है जबकि गारी में डिजल है फिर भी बंद होगी है इधर ये प्रॉब्लम ये है कि इसके जो हाई-प्रेश्यर पंद है है तो मैं आप सब को दिखाना है और हाई-प्रेश्यर का काम क्या है तो शुक्रपे स कंने के वाय शीज़िए धूनके अंonstra तो ऑप में ह मुझात अब पॉननिया करें अंदर, जो खूलने के अंदर किने थाम, प्रॉबलम तो कि च्ब्र हीप्रकप को मैं खोलूँहार और खोलने का क्या प्रोशेस है मैं आपको इस वीडियो में दिखाना चाहता हूँ किस तरह से हाइप्रेशर पंप खोला जाता है और किस तरह से उसका काम होगा मैं इस वीडियो में आप तक को दिखाऊंगा तो आएए देखते हैं किस तरह से काम होगा प्रेंट्स इसका जो हाई प्रेशर पंप है वो यह है और इसे खुलने के लिए हमें टाइमिंग कवर और जितना सारा यह आप देख रहें यहां का जो भी बोल्ट है या टाइमिंग का कवर है यह सारा मैं खोल दिया हूँ यह है इसका हाई प्रेशर पंप से ऑउयल नहीं आ रहा था जिसके चलते हैं मुझे प्रेशर पंप निकालना पड़ रहा है और आप प्रेशर पंप खोलने के लिए आपका जो मोबिल फिल्टर है इसका ब्रैकेट यह सारा खुलना पड़ेगा यहां बोल्ट एक लगा हुआ है और एक यह है अगर 22 mm का इसे मैं खोलूंगा यहां से मैं पूस्क करूंगा तो यह हाई प्रेशर पंप जो है यह इजी प्रोसेस स दिखाते हैं किस तरह से हाई प्रेशर पंप को बाहा निकाला जाता है कि यह सामने आप जो बोल्ट है यह मैं खोल दिया यह अब देखे रहे यह बोल्ट मैं खोल दिया हुँ और पंप यहां से बाहरा आएगा इस तरह से दीसलों है आफ देख रहे हैं यह है उसका हाइप प्रबलम आपका इसी हमणरा है पन्पहूर्स से बनके आचुका हैं एह बहुत अच्छा तरीका से काम हुआ है इसका और बहुत अच्छी अच्छा से काम हुआ है अब बस इसको फिटिंग करना है प्रॉम्ब्लम इसमें इह था कि जो ऑईल इंजन को भेजता था इंजन को ऑईल सही से नहीं भेज पा रहा था सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसके इसके कारण में यह हाई प्रेशर पंप को खोल के बाहर किया पंप लेके गया और इसमें जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्फ हो गया है तो अब इसे फिटिंग करना है यहां आप यह देख रहे हैं यह देखें मैं सारा टाइमिंग का कवर निकाल दिया हूं और जो पंप है यह इस जगह पर सेट होगा यहां पर यह उसका पंप का पुल्ली है प्रेश ऐसे फिटिंग करते हैं फिर आप को इस वीडियो दिखाते हैं कि यह किस तरह से क्या काम हो रहा है आप इसको अच्छा से देखिए प्रिंट्स इसका हाई प्रेशर पंप जो है वो सेट हो गया है यह देए इसका टैमिंग कवर लग गया है और अब बचा हुआ है अल्टेनेटर क्रेंक पुली और अडलर बस यह सब फिटिंग करना है बाकी सारा इतमे हो गया कम्ट्लीट देख रहे हैं इसका सब लग गया है यह हाई प्रेशर फंप है मोगल फिल्टर लगा रहा है मझे इसके बाद में स्टार्ट करके मैं आप सब को दिखाऊंगा और इसमें जो प्रॉब्लम था वो साट आउट हो गया है और इसमें जो प्रॉब्लम था वो फिट कर दिया और बाकी जो भी समाने सारा फिट कर दिया और अब मैं आप सब को दिखाऊंगा इसका प्रॉब्लम था वो बिल्कुल ठेक है तो आईए देखतें आप दिखाऊंगा जो इसका प्रॉब्लम था वो बिल्कुल ठेक है तो आएए देखतें के ड्राइब करके अब अब लोग अपना गाड़ी लेके निकल गया है अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आए गाड़ी पे अब सब कि अब सब देख रहे हैं मैं बहुत देर से ड्राइब कर रहा हूं और कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में कोई स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी नहीं है बिल्कुल ठेक है आप देखी रहे हूंगा प्रेंट्स गाड़ी को ड्राइब करके देखिए मैं लेके भी आगिया और अभी तक गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉनेट खोले दो अब देख रहे हूंगे गाड़ी स्टार्ट है और जो प्रॉब्लम था इसका हाई प्रेशर प्रॉब्लम से था जो मैंने बहुत अच्छा तरीकर से इसका सॉट आउट किया प्रॉब्लम को कि देखिए गाड़ी बंद कीजिए स्टार्ट किजिए स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी नहीं है बिल्कुल ठीक है दोस्तों आपने देखा मैं किस तरह से इसका जो हाई प्रेशर पंप है इस हाई प्रेशर पंप का काम किया और किस तरह से काम हुआ आपको यह कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें में चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं प्रेंट कोई नीव इंट्रेस्टिंग बाते लेगे तब तक के लिए आपके जाएं